हर बच्चे को इस वक्त एक ही चीज चाहिए और वो चाहिए कि सर मैं किस तरीके से पेपर के अंदर, जब पेपर कल शुरू होगा, पेपर के अंदर जो मेरा टाइम मैनेजमेंट होगा, मैं मेरे टाइम मैनेजमेंट को किस तरीके से फिक्स कर लूं, या मैं किस तरीके से अपने माइंड मेकअप को करके जाऊं कि भाई लोग मेरा जो टाइम मैनेजमेंट रहे वो टॉप लेवल पर जाना चाहिए, मेरे टाइम मैनेजमेंट में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, चाहे पेपर कैसा भी आए, मैं जिस टाइम स्केड्यूल के हिसाब से जाऊं। एक्चुअल में होता क्या है, जब कभी भी हम लोग किसी भी लड़ाई के लिए जाते हैं, जब हम एक बार खुद को फिक्स कर लेते हैं मैं ऐसे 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 करने वाला हूं, तो क्या होता है कि जैसे मान लीजिए बहुत सारे बच्चे एग्जाम हॉल के अंदर पहुंचेंगे, उनके पास जो पहला वाला फ्री वाला टाइम होगा, उसके बाद जो एग्जाम टाइम होगा, यहां पर वो अब यहां पर बैठ करके स्ट्रेटेजी बनाना शुरू करेंगे, मैं कौन से Section में कि, किसको कितना time दूंगा। जब यहां पहुंचेंगे तो Question से और ज्यादा रूबरू होंगे, तब एग्जाम के ऑन the spot time पर जब आप ये सोच रहे होते हैं बच्चों की अब मैं कौन से Section को, को कितना time दूं, कैसे करूं, तो ये बहुत टिपिकल हो जाती हैं चीजें। इन टिपिकल चीजों को आसान करने का तरीका होता है प्लानिंग। अब मैं आपको प्लानिंग बताता हूं कि आप लोग किस तरीके से प्लान करेंगे। आप लोग जानते हैं, आप लोगों के पास पहला एक ए Section होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा और ई होगा। तो आपको करना क्या है, जो दो नंबर वाले Question है उनमें आपको हर एक Question को देना है पांच मिनट। मैं जानता हूं मैं बहुत ज्यादा time दे रहा हूं, मैं क्यों time दे रहा हूं, क्योंकि आप जब लिख रहे होंगे हैंड टू हैंड बच्चों आप लोग अंडरलाइन करते हुए चलेंगे, इस बात को आप सभी बच्चे ध्यान में रखेंगे। अंडरलाइन का मतलब क्या हो गया बच्चों, हैंड टू हैंड। अंडरलाइन का मतलब बच्चों क्या हो गया, हैंड टू हैंड। अंडरलाइन का बच्चों मतलब क्या हो गया, हैंड टू हैंड। अंडरलाइन का मतलब कितना हो गया, हैंड टू हैंड। अंडरलाइन का मतलब क्या हो गया, हैंड टू हैंड। अंडरलाइन का मतलब कितना हो गया, हैंड टू हैंड। बस इतना ध्यान रखना। अच्छा, थ्री मार्क्स वालों को आप time देंगे आठ मिनट। देखो मैंने यहां पर ही बहुत time दिया है। फोर मार्क्स वालों को आप दस दस मिनट देंगे, दो Question है दोनों को दस दस मिनट देंगे। फाइव मार्क्स वालों को आप पंद्रह पंद्रह मिनट देंगे। और मैंने यहाँ पर ग्राफ जो आपका मैप होगा, मैप में मैंने हर एक Question को तीन दिए हैं, यानी कि टोटल आपको दस मिनट दे रहा हूं मैं आपको यहाँ पर, ठीक है। अगर आप सबका time जोड़ेंगे यानी कि आठ तीन चौबीस, तो मैंने फिर भी पच्चीस मिनट यहाँ लिख दिया, फिर दस दूनी बीस यहाँ लिख दिया, पंद्रह दूनी तीस यहाँ लिख दिया, इन सबको जोड़ोगे तो एक सौ दस मिनट आ रहा है। अब बचे आप लोगों के दस मिनट। अब इन दस मिनट में आप लोग क्या करोगे, इस चीज को जब आप फॉलो करोगे, because मैंने ये इनफ time दिया है क्योंकि मैं अंडरलाइन वाला Section को समझता हूं, मैं जानता हूं जब आप लिख रहे होंगे तो आप सोच भी रहे होंगे जब आप लिख देंगे उसको। और ध्यान रखना, अंडरलाइन का मतलब क्या होता है, आफ्टर आफ्टर आंसर करना होता है। ये जरूरी नहीं है जब आप लिख रहे हो आप तभी अंडरलाइन करने बैठ गए, नहीं, आफ्टर आंसर करना होता है ये। अब सुनो, जब दस मिनट बचेंगे तो दस मिनट में क्या करोगे, Question नंबर को चेक करोगे कि मैंने Question नंबर सही डाले नहीं डाले हैं, मैंने अंडरलाइन जो मुझे वर्ड्स करने थे वो मैंने कर दिए नहीं कर दिए हैं, शीट का सीक्वेंस बिल्कुल सही रखोगे तुम लोग, थ्रेड आगे पीछे नहीं जोड़ोगे, मैप को कहाँ लगाना है कहाँ नहीं लगाना है, ये सारी की सारी चीजें आप लोग ध्यान रखेंगे। टाइम मैनेजमेंट को स्टार्टिंग से ध्यान में रखना कि टाइम मैनेजमेंट तुम्हारा फॉलो हो रहा है नहीं हो रहा है, घड़ी जो ले जाने के लिए बोली गई है वही वाली घड़ी लेकर के जाना और टाइम मैनेजमेंट को देखते रहना।
इसी के साथ साथ। ओके, और मैप में जो फिलिंग रहेगी उसका भी ध्यान रहे। मैप फिलिंग जब कभी भी आप लोग करेंगे एग्जाम में तो वो होनी चाहिए बच्चों सिर्फ और सिर्फ पेंसिल से। इस बात का सारे के सारे बच्चे जो हैं वो ध्यान रखेंगे। ये था बच्चों आप लोगों का छोटा सा टाइम टेबल। इस टाइम टेबल को अगर आप फॉलो कर लेंगे तो आप लोग पेपर देने के बाद आकर के जरूर बोलेंगे सर ये जो टाइम टेबल था मेरे बहुत काम आया। आ, सो मैंने काफी सोच समझ करके ये टाइम टेबल बनाया है। सो आप सभी लोगों को ऑल द वेरी बेस्ट। आप सभी लोग बच्चों अपना ध्यान रखें एंड लाइव सेशन चल रहा है अभी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो रहे हैं, तो अभी के अभी जाइए और उस लाइव सेशन में जाकर के जुड़ जाइए।